Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका एसएससी जीडी का तीन दिसंबर का प्रथम पाली का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके तीन दिसंबर के प्रथम पाली के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एसएससी जीडी का रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि अकबर का वित्त मंत्री कौन था, तो देखिए अकबर का जो वित्त मंत्री है ना ये राजा टोडरमल था, तो राजा टोडरमल आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस ये जो है कब मनाया जाता है, तो देखिए राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस जो है ये प्रतिवर्ष 24 दिसंबर को मनाया जाता है, तो 24 दिसंबर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर ले विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस ये जो है कब मनाया जाता है, तो देखिए विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस जो है ये प्रतिवर्ष पंद्रह मार्च को मनाया जाता है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि लोथल की खोज ये जो है किसने की थी, तो देखिए लोथल की जो खोज है ना ये आपके सिकरीपुरा रंगनाथ राव जी के द्वारा जो है किया गया था, तो सिकर, सॉरी शिकारीपुरा रंगनाथ आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि लोथल ये जो है किस राज्य में है, तो देखिए धौलावीरा और जो लोथल है ना ये आपका गुजरात राज्य में है, तो गुजरात आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले लोथल की खोज कब हुई थी, तो देखिए लोथल का जो खोज है ना ये उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। बात कर ले इसकी खुदाई कब हुआ था, तो तेरह फरवरी 1955 से जो है 19 मई 1960 के बीच जो है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा जो इसका खुदाई करवाया गया था। वहीं अगर बात कर ले लोथल सिंधु घाटी सभ्यता को जो है कई खंडरों की खोज के लिए प्रसिद्ध है। और बात कर ले ये जो है किस नदी पर स्थित है, तो ये जो आपका साबरमती नदी और सौराष्ट्र क्षेत्र में इसकी सहायक नदी जो है वो भोगावों के बीच स्थित है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। लोथल शब्द का अर्थ क्या होता है, तो देखिए लोथल शब्द का जो अर्थ होता है ना वो मृतकों का टीला होता है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि उत्तर प्रदेश में कौन सा मकबरा नहीं है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका एतामादुल सॉरी एतमादौला का मकबरा, अकबर का मकबरा और जहांगीर का मकबरा दिया हुआ था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि एतमादौला का जो मकबरा है ये आपका उत्तर प्रदेश के आगरा में है। अकबर की मकबरे की अगर बात कर लें तो अकबर का जो मकबरा है ना ये आपका आगरा से चार किलोमीटर की दूरी पर स्थित सिकंदरा में स्थित है, तो ये तो आपका ऑप्शन में करेक्ट आंसर नहीं होगा। और ऑप्शन में आपका जहांगीर का मकबरा दिया हुआ था, तो देखिए ये जो जहांगीर का मकबरा है ना ये पाकिस्तान के लाहौर के जो है उपनगरीय इलाके शाहदरा में स्थित है। तो जहांगीर का मकबरा आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में जो आपका पूछा गया था कि उत्तर प्रदेश में कौन सा मकबरा नहीं है, तो जहांगीर का मकबरा आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि नेपाल ये जो है कब गणराज्य देश बना, तो देखिए नेपाल जो है ये 28 दिसंबर 2007 में जो है ये गणराज्य देश बन गया था। बात कर ले नेपाल की राजधानी क्या है, तो काठमांडू है। वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है यहाँ के, तो ये शेर बहादुर देउवा हैं। वहीं अगर राष्ट्रपति की बात कर ले तो विद्या देवी भंडारी यहाँ के राष्ट्रपति हैं, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि 2020 में फास्टेस्ट एथलीट सॉरी एथलीट ये जो है कौन बना है, तो देखिए 2000 जहाँ पे ऑप्शन में आपका हिमा दास दिया हुआ था, तो 2020 में फास्टेस्ट एथलीट जो है ये हिमा दास बनी है, तो हिमा दास आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैं आपको बता दूं कि टोक्यो ओलंपिक इटली के जो है लेमंट मार्सेल जैकब्स ने जो है दुनिया की सबसे तेज़ दौड़ने वाले वर्तमान एथलीट बने हैं, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि स्टैच्यू ऑफ यूनिटी ये जो है कहाँ पर स्थित है, तो देखिए ये जो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है ना ये आपका गुजरात के नर्मदा जिले में स्थित है, तो गुजरात आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में कि स्टैच्यू ऑफ यूनिटी ये जो है किस महापुरुष की प्रतिमा है, तो ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की प्रतिमा है। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की नींव जो है कब रखी गई थी, तो देखिए स्टैच्यू ऑफ यूनिटी का जो नींव है ना ये वर्ष 2013 में रखा गया था। किसके द्वारा, तो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा रखा गया था। बात कर ले इसका स्थापना कहाँ पर किया गया था, तो गुजरात के नर्मदा जिले में किया गया था। वहीं अगर बात कर ले किस नदी के किनारे स्थित है, तो ये आपका नर्मदा नदी के किनारे स्थित है। इसकी यूनिटी की जो ऊंचाई पूछी जाती है एग्जाम में, तो देखिए इसकी जो हाइट है ना वो एक सौ बिरासी मीटर है। वहीं अगर फीट में दिया रहा है ऑप्शन तो पाँच सौ संतानवे फीट है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद बात कर ले स्टैच्यू ऑफ यूनिटी का अनावरण ये जो है कब किया गया था, तो देखिए स्टैच्यू ऑफ यूनिटी का जो अनावरण है ना ये इकतीस अक्टूबर 2018 को किया गया था, और किसके द्वारा, तो ये नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया था। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि इनमें से कौन सा नृत्य जो है सिक्किम का नृत्य है, तो जहाँ पे ऑप्शन में आपका भूटिया दिया हुआ था, तो देखिए मैं आपको बता दूं कि मारूनी और भूटिया ये जो नृत्य है ना ये सिक्किम का नृत्य है, तो भूटिया आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि दुर्योधन सिंह नेगी ये जो है किस खेल से संबंधित है, तो देखिए ये जो दुर्योधन सिंह नेगी है ना ये आपका मुक्केबाजी खेल से संबंधित है, तो मुक्केबाजी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इन्होंने पहले ही कॉमनवेल्थ गेम्स जो हुआ था ना उसमें जो है रजत पदक 69 किलोग्राम में जीता था, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि 2020 से डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के जो है सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो है ये कौन है, तो देखिए मैं आपको बता दूं कि वर्तमान में जो डब्ल्यू एच ओ के सीईओ है ना ये आपके भारतीय मूल अमेरिकी स्वास्थ्य विशेषज्ञ अनिल सोनी बने हैं, तो अनिल सोनी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ पर है, तो ये जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि सीता वॉरियर्स ऑफ मिथिला पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इस पुस्तक के जो लेखक है ना ये अमीश त्रिपाठी है, तो अमीश त्रिपाठी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि गर्मी के मौसम के पहले कौन सा मौसम होता है? तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन था, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा ताकि मुझे पता चले कि एक्स्ट्रा फैक्ट से जो है आपको कुछ नॉलेज होता है या फिर नहीं होता है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि जो किसी मामले से संबंध नहीं रखता हो, अनेक शब्द के लिए एक शब्द बताना था। तो देखिए जो किसी मामले से संबंध नहीं रखता हो उसे जो है तटस्थ कहा जाता है, तो तटस्थ आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि मंजीरा ये जो है किसकी सहायक नदी है? तो देखिए ये जो मंजीरा है ना, ये मंजीरा नदी गोदावरी के दाहिने तट पर स्थित सहायक नदी है, तो गोदावरी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि रियासतों सॉरी रियासतों का विलय ये जो है किस संशोधन से हुआ है? तो देखिए रियासतों का जो विलय है ना ये आपका 1971 के 26वें संशोधन द्वारा किया गया था, तो 26वां संशोधन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि दिन दुगना रात चौगुना मुहावरे का अर्थ पूछा गया था। तो देखिए दिन दुगना रात चौगुना मुहावरे का जो सही अर्थ होता है ना वो बहुत उन्नति करना होता है, तो बहुत उन्नति करना आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि नदी का जो है पर्यायवाची शब्द पूछा गया था। तो देखिए नदी का जो पर्यायवाची शब्द होता है ना वो तनुजा होता है, सरित होता है, सेवालिनी होता है, तटनी होता है, जयमाला होता है, तरंगिनी होता है। जहाँ पे ऑप्शन में आपका सरित दिया हुआ था, तो सरित जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर पपीहा का पर्यायवाची शब्द पूछा गया था। तो देखिए पपीहा का जो पर्यायवाची शब्द होता है ना वो चातक होता है, मेघ जीवन होता है, पपीहरा होता है। तो ये सब जो होते हैं आपके पपीहा के पर्यायवाची शब्द होते हैं। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि मुनाफा का जो पर्यायवाची शब्द पूछा गया था। तो देखिए मुनाफा का जो पर्यायवाची शब्द होता है ना वो लाभ और फायदा होता है, तो लाभ आपका ऑप्शन में दिया हुआ था, तो लाभ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर जो है परिवीक्षा का शुद्ध वर्तनी पूछा गया था। तो देखिए परिवीक्षा का जो शुद्ध वर्तनी होता है ना वो यही होता है, तो इन्होंने जिन्होंने भी ठीक किया होगा उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका इतने क्वेश्चन जो आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं जो कि 100% रियल और ऑथेंटिक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.